तो बहुत बहुत स्वागत है जोरदार तरीके से मेरे एनडीए के जितने भी एस्पिरेंट हैं। एक बड़ी सिंपल सी टैगलाइन आपके सामने है कि NDA first is not equal to NDA second. बिल्कुल एनडीए फर्स्ट को आप बिल्कुल एनडीए सेकंड मान के ना चलें और एनडीए सेकंड को आप बिल्कुल एनडीए फर्स्ट ना मान के चलें। काफ़ी कुछ चेंज, काफ़ी कुछ बदलाव हमेशा इन दोनों ही पेपर में देखने को मिलता है। अगर हम पूरा एनालिसिस करें डीप एनडीए फर्स्ट में मैथ की, तो ऑब्वियसली लेवल आप इजी नहीं कहेंगे, आप लेवल हार्ड ही कहेंगे मुझसे। इंग्लिश की बात करें तो इसका भी लेवल आप बिल्कुल ईजी नहीं कहेंगे, थोड़ा हार्ड बोलेंगे या मॉडरेट कह सकते हैं। साइंस की बात की जाए तो ऑब्वियसली केमिस्ट्री बायोलॉजी को अगर हम छोड़ दें, बट फिजिक्स की स्पेशली बात करें साइंस पार्ट में हम तो बिल्कुल ईजी नहीं कहेंगे, हम हार्ड कहेंगे। और जीके तो हम ईजी कह ही नहीं सकते, इसको हार्ड वर्जन में लेके चलना ही चलना आपको है। दैट मीन काफ़ी वास्ट सिलेबस है और बहुत पर्टिकुलर आपको होना पड़ता है बेहतर परफॉर्म करने के लिए। तो एक तरीके से एनडीए फर्स्ट का एनालिसिस तो आपके सामने है, बट पहले भी आपका प्रश्न बन रहा है sir NDA 2 math easy होगी या हार्ड, सर इंग्लिश ईजी होगा या हार्ड, साइंस ईजी होगा हार्ड या ये जीके ईजी होगा या हार्ड। अब ईजी और हार्ड वर्ड तो मैं एग्जैक्टली समझता नहीं, क्योंकि यूपीएससी एक पेपर पैटर्न है जिसमें वो हर चीज़ का बड़ा बैलेंस तरीके से ध्यान देती है। बट अगर चीज़ें सही से ना पढ़ी गई हों तो हार्ड हो जाती हैं और सही से पढ़ ली गई हों तो बिल्कुल वो ईजी हो जाती हैं। तो चीज़ें अगर अच्छे से पढ़ी गई हैं तो ईजी हैं, नहीं पढ़ी गई तो हार्ड हो जाती हैं। तो बिल्कुल NDA 2 exam का समय बिल्कुल कम है, प्रेशर बढ़ रहा है। इस समय सब बच्चों के पास एक सटीक और स्ट्रांग प्लान का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पहली प्रायोरिटी इसी एग्जाम में है, तो यहाँ तो आपको फोकस होना ही पड़ेगा। कहीं ना कहीं एग्जाम का जब प्रेशर आप बढ़ता है, ऐसे में आप कुछ भी किए जा रहे हैं, जहाँ पे मैं देखता हूँ कोई कुछ पढ़ रहा है, कोई कुछ फॉलो कर ले रहा है। मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट तो यही हो रहा है कि यूट्यूब पे जाके ऐसी कोई स्ट्रैटेजी देखने को मिल जाए सर, और बड़ी स्ट्रैटेजी की वीडियो भी आती है कि जहाँ से चमत्कार हो जाए। भाई देख, सारी स्ट्रैटेजी एक ही है, पढ़ना पड़ेगा, पढ़ने का कोई अल्टरनेटिव नहीं है। सारी स्ट्रैटेजी यही है कि आपने कॉन्सेप्ट पे काम करना है और कॉन्सेप्ट पे काम करने के बाद जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको अप्रोच करना है, जिससे पता तो चले कि कॉन्सेप्ट का जो लेवल है, ये लेवल उस लेवल का है भी जिस पे जाना है कि नहीं जाना है। तो बड़ा ज़रूरी है कि आपने कॉन्सेप्ट के साथ साथ एग्जैक्टली पी आई क्यूज का अप्रोच को बढ़ा देना होगा और मॉक तो अपीयर होना ही होना है। यूट्यूब पे केवल मेथड देखने से काम चलने वाला नहीं है। जैसे मैं बताऊं कि कोई आप एनडीए फर्स्ट पेपर के अकॉर्डिंग अगर प्रिपेयर कर रहा है तो मैं आपको बता दूं कि कहीं ना कहीं एनडीए फर्स्ट से आप NDA 2 थोड़ा सा डिफरेंट होते हुए दिखाई देंगे, बट बहुत बड़ा अंतर मैं नहीं कह सकता है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि इसमें ज़्यादा आप कंफ्यूज ना हो, बहुत क्लैरिटी होनी चाहिए कि सर टॉपिक्स क्लियर हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, हमको उन पे काम करना पड़ेगा। तो आज एग्जैक्टली हम NDA 2 exam को लेकर के बहुत ही क्लियर बात करने वाले हैं कि लास्ट मोमेंट में प्रिपरेशन को कैसे बेहतर बनाएं। अगले, अगले 90 डेज से भी कम टाइम है, तो मुझे लगता है कि इसमें कैसे खुद को बेहतर किया जाए वो बड़ा ज़रूरी है। और चैनल पर अगर आप जुड़े हैं और एनडीए एस्पिरेंट हैं तो मैं चाहूँगा इस वीडियो को शेयर भी करिए, जिससे देश के हर एनडीए एस्पिरेंट तक ये सच्चाई पहुँचे और आप अपनी तैयारी को और बेहतर ढंग से फोकस करते हुए सफलता को तय कर सकें। और साथ ही ऐड करना चाहूँगा कि इस 90 डेज़ के प्लान को MKC ने बड़े ही खूबसूरत तरीके से डिज़ाइन किया हुआ है और एक ही उद्देश्य है इस डिज़ाइन का कि इस बार 100% पहले अटेम्प्ट में हम आपकी सफलता चाहते हैं। जो हमारे बच्चों का लास्ट अटेम्प्ट है उन्हें तो यार बिल्कुल रिस्क लेना ही नहीं चाहिए। आप हमारे 90 डे स्पेशल एनडीए जो प्रोग्राम हमारा है ऑफलाइन MKC कैंपस में, ऑनलाइन MKC लर्निंग ऐप, उसका ज़रूर हिस्सा बनिए आप। और अगर आपके पास और समय है और अपॉर्चुनिटी एनडीए की है तो आप ज़रूर हमारे वन ईयर प्लान का हिस्सा बनिए, जिसके तहत हम ये सितंबर, अगला अप्रैल और अगला सितंबर तीन एनडीए और साथ ही जेई अप्रैल वाला जो एग्जाम है जिससे चार डायरेक्ट एसएसबी की अपॉर्चुनिटी हम दिला सकें, दो आर्मी टीएस, दो नेवी टीएस, वो सात मौके हम आपके लिए प्रोजेक्ट कर सकें। तो बिना देरी किए कॉल करके ऑफिशियल नंबर पर nine six nine six double three double zero double three पर ऑफलाइन ऑनलाइन जहां कंफर्टेबल हो आप जुड़ सकते हैं एनडीए में गारंटीड शत प्रतिशत सफलता के लिए। बच्चों NDA exam में अगर हम स्टूडेंट के लेवल की बात करें तो एनडीए में वन में अगर मैं देखूँ तो ज़्यादातर बच्चे जो होते हैं वो ट्वेल्थ अपीयरिंग के ही होते हैं, मतलब वो ट्वेल्थ का एग्जाम जस्ट दिए होते हैं और उन्हें NDA exam फेस करना पड़ता है। दैट मीन उन्होंने मोस्टली ट्वेल्थ की पढ़ाई की हुई होती है और दिसंबर में जैसे पता ही कि बाईस दिसंबर को फॉर्म आ जाता है तो उसी समय फॉर्म भी भरे होते हैं जनवरी में, तो लाजमी सी बात है कि उनके सामने पहला एग्जाम और बिल्कुल पहले अटैक की तरह होता है। तो ऑब्वियसली एनडीए फर्स्ट थोड़ा सा सरप्राइजिंग तो हो ही जाता है, क्योंकि आप जस्ट बोर्ड करके आए होते हैं, उतना ट्रिकी अप्रोच आपको नहीं पता होता, उस तरह के क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस नहीं किए होते हैं। और एग्जैक्टली अब एनडीए का लेवल हम एनडीए तक नहीं कह सकते, वो जेई का लेवल है, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे जो एनडीए में जा रहे हैं वो भी बीटेक चुन रहे हैं, आर्मी टीएस से भी जाके आप बीटेक, नेवी टीएस से भी जाके बीटेक कर रहे हैं। तो लाजमी सी बात है स्टैंडर्ड तो कहीं ना कहीं यूपीएससी अपने आप को बढ़ाएगी, क्योंकि अल्टीमेट आपको डिफेंस में जाके बीटेक ही करना है। तो मुझे लगता है कि ये बड़ा ज़रूरी है। और वहीं NDA 2 की जब हम बात करते हैं तो NDA 2 में कहीं ना कहीं जो है टेक्निकली इस बार आ, बहुत ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेंगे, बल्कि जो एनडीए फर्स्ट में चीज़ें रिपीट हुई हैं मैक्सिमम तो मुझे लग रहा है वही चीज़ NDA 2 में भी इस बार देखने को मिलेगी। सबसे पहले इस एनालिसिस में मैथ को हम लोग क्लोजली जो है ऑब्जर्व करते हैं। अगर बच्चों एनडीए फर्स्ट के मैथ पेपर की बात करें तो क्वेश्चंस जो है टेक्निकली देखें तो मॉडरेट टू हार्ड हम कहेंगे, बिल्कुल इजी लेवल पे नहीं कहेंगे। बट अगर आप पूरे पेपर एनालिसिस को ध्यान से देखने की कोशिश करो तो एक चीज़ बड़ी क्लियर कर दूं कि यूपीएससी जब भी एग्जाम कंडक्ट करती है उसमें इस बात का ज़रूर वो ख्याल रखती है कि हाँ ईजी का भी एक परसेंटेज हो, मॉडरेट का भी एक परसेंटेज हो और हार्ड क्वेश्चंस का भी एक परसेंटेज हो। कभी-कभी ये हार्ड क्वेश्चन के परसेंटेज बढ़ जाते हैं, मॉडरेट के बढ़ जाते हैं, ईजी के परसेंटेज कम हो जाते हैं, कभी-कभी ईजी के परसेंटेज ज़्यादा हो जाते हैं, मॉडरेट और हार्ड के कम हो जाते हैं। NDA 2 में अमूमन हमने देखा है कि ईजी का जो है परसेंटेज बढ़ता है, बट एनडीए फर्स्ट में कहीं ना कहीं मॉडरेट और हार्ड बढ़ा है, तो बिल्कुल वो हवा टाइट करके आपको ऑलरेडी बैठा हुआ है। रेफरेंस तौर पे एनडीए फर्स्ट 2024 मैथ पेपर को ध्यान से देखें तो मैट्रिक्स के क्वेश्चन उतने टफ नहीं थे, मतलब वो थे जिसको आप अप्रोच कर सकते थे, बट स्टैटिस्टिक बट वहीं स्टैटिस्टिक के क्वेश्चन बोले तो टफ वर्जन देखने को मिला। इंटीग्रेशन क्वेश्चंस आसान थे तो बाइनोमियल के क्वेश्चन थोड़े से जो है वो टफ थे अगर आप अप्रोच कर रहे थे। तो एनडीए मैथ पेपर हम कह सकते हैं कि अच्छा परफॉर्म करने का जो एग्जैक्ट फंडा था वो यही था कि भैया सब कुछ पढ़ना पड़ेगा और बड़ा डिटेल कॉन्सेप्ट पे जा करके और क्वेश्चन अप्रोच सबसे ज़्यादा करना पड़ेगा। बट अब वहीं NDA 2 की जब हम बात करना शुरू करते हैं तो किन किन गलतियों के बारे में सीखना चाहिए जो आपने एनडीए फर्स्ट में किया होगा। देखिए इसमें क्वेश्चन के लेवल की अगर हम बात करें तो टू डी ज्योमेट्री के क्वेश्चन जो हैं वो बड़े जो है आसान देखने को मिले एनडीए फर्स्ट में। वहीं एनडीए सेकंड में हम बात करें तो इसके क्वेश्चंस जो है अच्छे रहेंगे और बात करें तो बहुत हार्ड लेवल के नहीं होंगे। थ्री डी की बात करें तो एनडीए फर्स्ट में क्वेश्चंस ज़्यादा थे और अच्छे लेवल के थे, बट NDA 2 में इनके क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा तो नहीं होंगे, बट जो भी क्वेश्चंस होंगे वो जेन्युइन होंगे और ईजिली आप उनको अप्रोच कर पाएंगे। साथ ही साथ स्टैटिस्टिक्स के मैंने कहा क्वेश्चन आसान रहेंगे in comparison to NDA first overall. Probability के क्वेश्चंस आएंगे, थोड़े से टफ रहेंगे, बढ़िया कॉन्सेप्ट पर प्रैक्टिस करके जाना है। ट्रिगो का भी लेवल थोड़ा लो था, बट NDA 2 में इसका लेवल आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगा। एंड प्रॉपर्टीज़ ऑफ ट्रायंगल के क्वेश्चंस हमेशा से इस पेपर में पूछे जाते हैं। अलजेब्रा के क्वेश्चंस भी आपको इस बार उतने टफ नहीं मिलेंगे जितने टफ आपको देखने को मिलेंगे। But limit, continuity and differentiability की हम बात करें तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे थोड़ा इक्वली कंपैरिजन देखने को मिलेगा। तो मैथ में ये कह सकता हूँ कि इस बार इजी टू मॉडरेट वर्जन में रहेगी, जो कि एनडीए फर्स्ट में मॉडरेट टू हार्ड लेवल की थी। बट सर ये easy to moderate, moderate to hard एक क्या है थ्योरम? कोई थ्योरम नहीं है। इसका सिंपल थ्योरम ये है कि आपने कॉन्सेप्ट पे अच्छा काम करना और पीवाईक्यूज़ की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करके एनालाइज कर लेना है कि जो हम लेवल पढ़े हैं उस लेवल के आधार पे हम यूपीएससी के क्वेश्चन अप्रोच करने में कैपेबल हैं कि नहीं। और स्पेशली जोर दे रहा हूँ एनडीए फर्स्ट 2024 के मैथ के पेपर को जरूर आप कर लीजिएगा। रही इंग्लिश की बात तो बिल्कुल पैटर्न बहुत चेंज नहीं होगा, पैटर्न वही है, थोड़ा सा बस क्या है कि जहां वोकैब का एक स्वरूप क्लियर था, कॉमनर के क्वेश्चन क्लियर थे, अब उनमें थोड़ा सा कॉम्प्रहेंशन पार्ट को ऐड, मतलब रीडिंग सेक्शन को बढ़ाया जा रहा है। मतलब ऐसे सीधा क्वेश्चन नहीं पूछ लिया जाएगा, आपसे स्टेटमेंट में पूछा जा रहा है क्वेश्चन, सेंटेंस फ्रेम में पूछा जा रहा है, मतलब अंडरस्टैंडिंग पे आपको काम करना पड़ेगा। और मैं हमेशा जोर देता हूँ कि इंग्लिश पेपर में अच्छा करने के लिए ऑब्वियसली हमारी इंग्लिश की वोकैब की बुक लेक्सिकन मास्टर क्लास है, ग्रामर की बुक भी बेस्ट है, बट हमेशा अपने रूटीन में एक चीज़ का बहुत ख्याल रखने की ज़रूरत है कि न्यूज़पेपर रीडिंग बहुत बेनिफिशियल आपके लिए रहती है, चाहे वो कॉम्प्रहेंशन का पार्ट हो, वोकैब का पार्ट हो, एरर्स का पार्ट हो, बहुत मदद करता है आपके इंग्लिश पेपर में आपका परफॉर्मेंस अच्छा करने के लिए। बट अभी न्यूज़पेपर नहीं फोकस करने को बोलूँगा, अभी मैं यही बोलूँगा कि आप Major Kalshi की बुक ले लीजिए, लेक्सिकन और ऑब्जेक्टिव इंग्लिश परफेक्ट कंटेंट है, उतना अगर आप कर लेंगे उसकी प्रैक्टिसेस तो आपका जो है कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा और क्वेश्चन अप्रोच करके आप में आत्मविश्वास आएगा। रही साइंस की बात तो एनडीए फर्स्ट में फिजिक्स ने कहीं ना कहीं बच्चों को रुलाया है, 14 से 15 क्वेश्चन जेई के पूछेगा स्ट्रेट अवे, तो इस बार ऐसे मत समझिएगा कि कटेगा, सेम टू सेम चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो मैं यही कहूँगा फिजिक्स पे इस बार अच्छा काम करके जाइएगा, लाइटली मत लीजिएगा और एनडीए फर्स्ट जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो स्पेशली देखिएगा और थोड़ा जेईई मेंस लेवल के भी क्वेश्चन अप्रोच कर लीजिएगा। और केमिस्ट्री बायोलॉजी में तो वही कहना चाहूँगा कि आप इत्मीनान से प्रीवियस ईयर के आधार पे देखिए कि कहाँ कहाँ किन किन टॉपिक से क्वेश्चन बन रहा है, उन पे मेहनत करके चाहिए। और मैं बताऊं कि जो हमारी टीचिंग मेथोलॉजी है, चाहे वो 1 ईयर बैच हो हमारे या 3 मंथ हो, 6 मंथ हो, हर बैच में हम यही ध्यान रख रहे हैं कि जो भी टॉपिक पे हम कॉन्सेप्ट पढ़ा रहे हैं उसी पे बेस्ड हम आपकी प्रैक्टिसेस करा रहे हैं जो कि प्रीवियस ईयर बेस्ड है, क्योंकि जब तक वो नहीं है कोई सच्चाई नहीं। जैसे अब जीएस को ही उठा के देख लो, कि इसमें बहुत बड़ा चिंता पॉलिटी एंड इकोनॉमिक्स नहीं, इकोनॉमिक्स में आपको पता ही है कि भाई जो है फाइव ईयर प्लान से ही क्वेश्चन एक आध बन जाना, बट ज्योग्राफी और हिस्ट्री का बड़ा रोल है। पॉलिटी के भी पाँच क्वेश्चन छः क्वेश्चन, ठीक है ना, जिसमें fundamental rights and important articles अच्छे से पढ़ के गए हैं तो आप कर लेंगे। लेकिन जब ज्योग्राफी की बात करते हैं तो डिटेल पढ़ाई, मैप पे भी काम करना पड़ेगा भाई, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बड़ा अच्छा अप्रोच करना पड़ेगा, तब जाकर बीस क्वेश्चन हो पाएंगे। और हिस्ट्री में भी जो बारह से तेरह क्वेश्चंस बन रहे हैं उनमें भी आपको काम तो करना पड़ेगा। मेजरली एंशियंट एंड जो है मॉडर्न का एक बड़ा अच्छा कॉम्बिनेशन इस समय चल रहा है। मेडियल भी आपको पढ़ के जाना है, बट ये मेजरली ज़्यादातर क्वेश्चन इन्हीं से आपसे उठा के पूछे जाएंगे। तो बहुत ज़रूरी है कि आप उस काम को करें। और हमने एक बड़ा ऑनेस्ट बात रखी कि हमने टीचिंग मेथोलॉजी में अपने सबसे बड़ा यही ध्यान रखा है कि हम जो नोट्स बनवा रहे हैं उस नोट्स के आधार पे, जैसे जीएस की बात कर लूँ, अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर ले रहे हैं जो हम नोट्स दे रहे हैं तब तो वो सच है, या कहीं भी आप नोट्स बना रहे हो, Major Kalshi में है तो, तो हम बेस्ट दे ही रहे हैं आपको, बट कहीं से भी आप बना रहे हैं, बस इतना देखिए कि जो कॉन्सेप्ट पढ़ाया गया, जो नोट्स बनाया आपने, उसके आधार पर जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पूछे गए आप कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। नहीं कर पा रहे तो नोट्स कूड़ा है, उसका कोई मतलब नहीं है, और अंत में आपको फ्लॉप सो होना है, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट के लिए बहुत प्रैक्टिस और समय चाहिए होता है। जीएस में भाई नोट्स ही आपका आधार है, अगर वो सही नहीं होगा तो लास्ट टाइम पर आपको बूस्ट नहीं मिलेगा, वो कॉन्फिडेंस नहीं मिलेगा। तो ज़रूरी है कि आप उस चीज़ पर ध्यान दें। तो सबसे अहम यही है कि मैं यही कहना चाहूँगा इस बार इजी टू मॉडरेट पेपर रहेगा NDA 2 का, ये बिल्कुल सही है, बट इजी टू मॉडरेट हो या मॉडरेट टू हार्ड हो, अल्टीमेट आपका कॉन्सेप्ट प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है जो आपको बेहतर करेगा। और यही मैं कहना चाहूँगा बेटा, प्रैक्टिस इज़ इंपॉर्टेंट। आप कॉन्सेप्ट पढ़ते रह जाते हैं यूट्यूब पे, दस प्लेटफॉर्म पे जाके देखते रहते हैं एक ही कॉन्सेप्ट को, और अंत में कंफ्यूज होते रहें। स्टॉप करो यार, एक आदमी को गुरु मानो मैथ का, फिजिक्स का, इंग्लिश का, जीएस का, उसी के साथ फोकस करो, स्टैंडर्ड तरीके से उसके नोट्स को फॉलो करो और उसी के आधार पे ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चंस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाओ। और MKC के जो बुक है एनडीए के प्रिपरेशन को मास्टर कलेक्शन है, अगर उससे आप तैयारी करते हैं तो बिल्कुल बेस्ट कंटेंट हमने इकट्ठा करके वहाँ दिया है। क्वेश्चंस ज़्यादा सॉल्व करने हैं, पीवाईक्यूज़ पे मैं बहुत ज़्यादा जोर रहा हूँ और मॉक टेस्ट बहुत ज़्यादा से ज़्यादा अटेम्प्ट करना है। और ये सारी चीज़ें अगर बिना भटकाव, बिना कन्फ्यूज़न के आपको कॉन्सेंट्रेट तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से करना है तो आइए MKC का हिस्सा बनिए। ऑफलाइन ऑनलाइन जहां आप कंफर्टेबल हैं, वादा करते हैं कि आपको एग्जैक्ट वो प्रिपरेशन देंगे जो आपकी सफलता की बिल्कुल गारंटी बनेगी। जिनका लास्ट अटेम्प्ट है सितंबर, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फोड़ेंगे अपने 90 डेज प्लान के आधार पे, और जिनके अभी और अटेम्प्ट हैं सितंबर, अप्रैल या नेक्स्ट सितंबर, वन ईयर प्लान का हिस्सा बनिए। हमारा वादा है कि अगर नेशनल डिफेंस एकेडमी आपका सपना है तो सपना पूरा करेगा Major Kalshi Classes. तो बिना देरी किए आप ऑफिशियल नंबर पर कॉल कर लें nine six nine six double three double zero double three पर और हमारे साथ काम करना शुरू करें। बाकी रेस्ट जो प्लानिंग्स मैंने बताई हैं, जो स्ट्रैटेजी बताई हैं, इसको ध्यान दीजिए और इसके अनुसार गंभीरता से कार्य करिए। बाकी कोई क्वारीज हो इसके बावजूद तो कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करिए और बिल्कुल अपने सपना जो आपका है नेशनल डिफेंस एकेडमी का, उसको पूरा करिए। जय हिंद, जय भारत।